Sciatica के लिए एंडोस्कोपिक स्पाइन सर्जरी और माइक्रो डिस्केक्टमी में से कौन सी बेहतर है? अब मान लीजिए कि मुझे sciatica है और मैंने सब इलाज करवा के देख लिए, मैंने अपना फिजियोथेरेपी करवाया, मैंने दर्द की दवाई खाई, मैंने कमर में इंजेक्शन लिया, एपिडुरल इंजेक्शन, लेकिन मैं ठीक नहीं हुआ, तो मैं क्या करूं? उम्मीद खो दूं कि ठीक नहीं हो सकता? कभी भी नहीं। Sciatica एक 100% इलाज के दायरे में आने वाली बीमारी है। इसके इलाज के लिए जब इस तरह मेडिसिन वाली ट्रीटमेंट काम नहीं करती या इंजेक्शन काम नहीं करती तो अगला ऑप्शन सर्जिकल आता है। और सर्जिकल के अंदर हमारे पास दो ऑप्शंस निकल कर आते हैं। एक ऑप्शन जिसको माइक्रो डिस्केक्टमी कहते हैं, जिसमें माइक्रोस्कोप की सहायता से खराब डिस्क के टुकड़े को निकाला जाता है। और दूसरा ऑप्शन होता है एंडोस्कोपिक स्पाइन सर्जरी, जिसमें मेडिकल कैमरा की सहायता से उस खराब डिस्क के टुकड़े को निकाला जाता है। तो दोनों में से बेहतर कौन सी है? अब माइक्रोस्कोप के अंदर अगर हम बात करते हैं तो बहुत अच्छी सर्जरी है, बट चार से पांच प्रॉब्लम्स हैं। एक, कट बड़ा लगता है, साढ़े तीन से चार सेंटीमीटर का कट आपकी स्किन पे लगेगा। दूसरा, मांसपेशी को काटना पड़ता है। तीसरा, हड्डी को भी काटना पड़ता है। चौथा, जो लिगामेंट होता है, जिसको लिगामेंटम फ्लेवम कहते हैं, उसको भी काटना पड़ता है। पांचवा, नसों को साइड करना पड़ता है। और छठवां सबसे बड़ा प्रॉब्लम, खराब डिस्क के टुकड़े को निकालने के लिए हेल्दी डिस्क में कट मारना पड़ता है, जिससे वो खराब डिस्क का टुकड़ा बाहर आता है। इन पांचों छह प्रॉब्लम के कारण माइक्रोडिस्केक्टमी के अंदर 10 से 15% चांस ये रहता है कि डिस्क की प्रॉब्लम आपको वापस हो जाए। और साथ ही साथ क्योंकि आपकी हड्डी मसल को भी डैमेज हुआ है तो आगे चलकर भी बैक पेन या लेग पेन बना रहता है। इसीलिए आविष्कार हुआ एंडोस्कोपिक स्पाइन का। इसके अंदर हमने अपनी दूरबीन को इतना छोटा कर दिया, एक पेन के साइज का, कि ना तो हड्डी कटी, ना स्किन पे कट आया। स्किन पे कट सिर्फ सात मिलीमीटर का जो दिखता भी नहीं है। ना मसल कटी, ना डिस्क कटी। डिस्क को काटने की जरूरत नहीं पड़ी। जो डिस्क का टुकड़ा बना हुआ है, पहुंचा हुआ है बाहर, खराब है, उसी पे लेजर जाती है और उस डिस्क के टुकड़े को बाहर निकाल देती है। और जो बचा हुआ हिस्सा रहता है उसको लेजर से रिपेयर कर दिया जाता है, सील कर दिया जाता है, ताकि दोबारा कभी डिस्क बाहर ना निकल सके। इसीलिए जब माइक्रो डिस्केक्टमी के बाद 10-15% पेशेंट्स को दिक्कत आती थी, वो अब एंडोस्कोपिक के बाद वो पेशेंट्स को दिक्कतें आने ही बंद हो जाती हैं। माइक्रो डिस्केक्टमी के अंदर पेशेंट को कुछ दिन बेड से उठने में दिक्कत आती थी, नॉर्मल होने में तीन महीने का समय लगता था। वहीं एंडोस्कोपी के अंदर पेशेंट सेम डे सर्जरी के बेड से उठ के खुद से चलता है। पंद्रह दिन में कंप्लीट रिकवरी, चाहे वो बाइक चलाना है, कार चलाना है, एक्सरसाइज करना है, सब पूरा स्टार्ट हो जाता है। और 20-25 दिन में तो भूल जाते हैं कि कभी उनको sciatica की प्रॉब्लम थी या कभी एंडोस्कोपी हुई उनकी।
लेकिन इन सब बातों के बीच में एक बात को ज़रूर याद रखना है कि sciatica के मैक्सिमम पेशेंट्स नेचुरल तरीके से ठीक हो सकते हैं और बिना किसी सर्जरी के ठीक हो सकते हैं। ज़रूरत है तो सही समय पे इलाज करने की, लेकिन अगर sciatica की बीमारी पुरानी हो चुकी है, आप काफ़ी महीनों से या सालों से अगर इस प्रॉब्लम को झेल रहे हैं, तब आपके चांसेस दवाइयों से या एक्सरसाइज से ठीक होने के बहुत कम हो जाते हैं, लेकिन एंडोस्कोपी से ठीक होने के चांसेस बरकरार रहते हैं और वो करवाने के बाद आप उसी नॉर्मल ज़िंदगी में लौट आते हैं जो आप काफ़ी साल पहले जीते थे। इसलिए घबराइए मत, अपनी सही ट्रीटमेंट लेकर एक अच्छी खुशहाल ज़िंदगी की तरफ कदम बढ़ाइए। हम रखें आपका ख्याल।